नमस्कार साथियों, जय जेएमवीडी आप सभी लोगों को। बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का जूम जानदार शानदार जबरदस्त मीटिंग में। और आज हम लोग बहुत ही अच्छे टॉपिक पर आपके सामने एक दूसरे से चर्चा करने वाले हैं। अब हर महीने जो मेरा आप लोगों से मीटिंग का एक सिस्टम रहेगा, महीने में चार बार, हफ्ते में एक बार जो मीटिंग के माध्यम से आप लोगों से मिलना होता है, लेकिन उसमें पहले सप्ताह हम लोग N T N D T W पर बात करेंगे, New Distributor Training Workshop. पूरे महीने जितने भी नए लोगों को आपने जोड़ा है, अगर उनको सही से शुरुआत नहीं कराई जाएगी तो दोस्तों वो बहुत लंबी दूरी तय नहीं कर पाएंगे। आप जैसे अपने बच्चे को जन्म देते हैं, बच्चे को जन्म देने के बाद फिर उसको आप स्कूल भेजते हैं। आपके पास कितना भी पैसा हो, अगर आप अपने बच्चे को स्कूल नहीं भेजेंगे तो उसका एक शारीरिक विकास तो हो जाएगा, लेकिन मानसिक विकास नहीं हो पाएगा। और इस दुनिया में शारीरिक विकास से ज्यादा महत्वपूर्ण होता है मानसिक विकास। जिसके शारीरिक विकास होते हैं वो बहुत अच्छे बॉडीगार्ड बन सकते हैं, कमांडो बन सकते हैं, लेकिन जिसका मानसिक विकास होता है वो देश का राष्ट्रपति बन सकता है, प्रधानमंत्री बन सकता है, दुनिया का सबसे बड़ा बिजनेसमैन बन सकता है, दुनिया का सबसे सफल इंसान बन सकता है। और दोस्तों मानसिक विकास होता है ट्रेनिंग से। जब किसी कुत्ते का भी मानसिक विकास हो जाता है, उसको ट्रेनिंग दी जाती है, तो वो सीआईडी कुत्ता बन जाता है। जब किसी हाथी का मानसिक विकास होता है, उसको ट्रेनिंग दी जाती है, वो सर्कस का हाथी बन जाता है, दो पैरों पर चलने वाला। दुनिया में जिसके पास मानसिक विकास ज्यादा है वही इंसान दुनिया पर राज करता है। तो नेटवर्क मार्केटिंग में भी दोस्तों हम जिन लोगों को लाते हैं, नेटवर्क मार्केटिंग क्या है? नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस, तीन शब्द है ना, नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस। अब आप नेटवर्क में लोगों को ले आए, लेकिन उनको अभी बिजनेस करना नहीं आता, उनको शुरुआती चीजें भी नहीं पता है। अगर उनका एक सही शुरुआत नहीं होगा तो लोग अपने तरीके से करेंगे, और अगर अपने तरीके से करेंगे तो लोग नेटवर्क मार्केटिंग में अधिकतर क्या होता है, अपने मर्जी से लोग आते हैं, अपने मर्जी से लोग कुछ समय तक काम करते हैं और अपने मर्जी से लोग चले जाते हैं या अपने मर्जी से लोग कंपनियां बदलते रहते हैं और फिर एक दिन नेटवर्क मार्केटिंग से निराश हो जाते हैं, हताश हो जाते हैं। लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग जो एक बहुत बड़ा समुंदर है, दुनिया का सब कुछ जिसके अंदर है, उसमें चंद लोग इसीलिए सफल हो पाते हैं क्योंकि उनकी सही शुरुआत होती है। तो हम लोग एक मीटिंग एनडीटीडब्ल्यू पे करेंगे पहले सप्ताह में, जो आज मैं आप लोगों के साथ करने वाला हूं। सेकंड सप्ताह में हर महीने मैं आप लोगों के साथ जूम मीटिंग के माध्यम से डीटीडब्ल्यू करूंगा, डिस्ट्रीब्यूटर ट्रेनिंग वर्कशॉप। आप नेटवर्क मार्केटिंग में आ चुके हैं, नेटवर्क मार्केटिंग में आपकी शुरुआत हो गई है। अब कैसे आप एक अचीवर बनेंगे, इसकी चर्चा हम लोग डीटीडब्ल्यू में करेंगे। नेक्स्ट मीटिंग में हम लोग एलडीपी करेंगे, लीडरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम तीसरे प्रोग्राम में होगा। और चौथे सप्ताह में हम लोग एक मोटिवेशनल ट्रेनिंग करेंगे। तो इस तरीके से हर महीने चार मीटिंगें मेरी अब आपको मिलेंगी। तो एनडीटीडब्ल्यू में आप उन सारे लोगों को लेकर आए जिन लोगों को आपने उस महीने जोड़ा है। ये आपको पहले से ही पता रहना चाहिए, जो आज मैं आप लोगों को एक झलक दिखाऊंगा कि एनडीटीडब्ल्यू में क्या-क्या होगा और किस तरीके से एनडीटीडब्ल्यू आपके बिजनेस में आपके लोगों के दिमाग को, सोच को बदलेगा और एक अच्छा बिजनेस, एक अच्छी टर्नओवर और एक अच्छा मुकाम आपको और आपकी टीम को मिलेगा। तो बिना देर किए हम लोग NDTW new distributor training workshop की तरफ आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, नेटवर्क मार्केटिंग में हमेशा याद रखिएगा दोस्तों, वर्किंग के साथ लर्निंग बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि नेटवर्क मार्केटिंग में एक तो मोटिवेशन है, मोटिवेशन कुछ समय का होता है, लेकिन जो लर्निंग होती है, जो एजुकेशन होती है, वो पूरी जिंदगी की होती है। एक दिन बड़े दद्दा जी बहुत अच्छी बात कह रहे थे कि सोचो हिंदू धर्म क्या है। हिंदू धर्म भी एक विचार है, सिख धर्म भी एक विचार है, इस्लाम धर्म भी एक विचार है, ईसाई धर्म भी एक विचार है, जैन धर्म भी एक विचार है, लेकिन सब धर्मों की अपनी अपनी एजुकेशन है। हर धर्म का अपना एजुकेशन सिस्टम है।
और ये विचार कभी ना कभी किसी एक इंसान के माध्यम से आया, लेकिन उस इंसान ने उस विचार को एजुकेशन में डाल दिया और आज पूरी दुनिया में करोड़ों अरबों अनुयायी हर धर्म के हैं। हर धर्म फल फूल रहा है, चल रहा है, क्योंकि उसकी एजुकेशन नहीं बंद हुई। उसके जो उस विचार पर चलने वाले लोग थे ना, पूरी दुनिया आज किसी कोई भी व्यक्ति पूरी दुनिया में एक धर्म पे नहीं है, एक विचार पे नहीं है। तो नेटवर्क मार्केटिंग भी ऐसे एक विचार है। नेटवर्क मार्केटिंग में भी हमें एजुकेशन लाना पड़ेगा। और आज जो कंपनियां 50 साल 25 साल से लगातार नेटवर्क मार्केटिंग में हैं और जिनके लीडर कितनी भी बड़ी कामयाबी पा जाए तो भी उस कंपनी को छोड़ के नहीं जाते, या छोटे से छोटे लीडर जो उस कंपनी में आकर अचीवर बनते हैं, वो कंपनियां क्या करती हैं, अपने लीडरों को, अपने डिस्ट्रीब्यूटरों को, अपने न्यू लीडरों को एजुकेशन के साथ जोड़ देती हैं। एजुकेशन जैसे हर समाज में एक एजुकेशन बनी, केजी से लेकर डिप्लोमा तक, पीजी तक, केजी से लेकर पीजी तक एक एजुकेशन सिस्टम बनाया गया किसी भी समाज को डेवलप करने के लिए। केजी मतलब सर्वोत्तम शुरुआत आप कहेंगे, लेकिन पीजी मतलब पोस्ट ग्रेजुएट, इंसान पीएचडी कर ले रहा है। तो केजी से पीजी तक पूरा एक सिस्टम है। ऐसे हमें आपको भी बनाना पड़ेगा। आने वाले समय में जेएमवीडी अभी 10 साल की कंपनी है, आने वाले समय में 25 साल की कंपनी होगी, 50 साल की कंपनी होगी, सैकड़ों साल की कंपनी होगी, लेकिन वो सिस्टम आज से ही हमें आपको मिलकर बनाना पड़ेगा। तो जेएमवीडी टॉप ट्रेनिंग सिस्टम, ये एक मैं एक नाम दे रहा हूं, जेएमवीडी टॉप ट्रेनिंग सिस्टम एक ऐसा सिस्टम होगा जो दुनिया का सबसे अच्छा ट्रेनिंग आप लोगों को देगा, हर उस नेटवर्कर को देगा, हर उस व्यक्ति को देगा जो नेटवर्क मार्केटिंग में इतिहास रचना चाहता है, जो एक अच्छा जीवन जीना चाहता है, चाहे वो पारिवारिक हो, चाहे व्यापारिक हो, चाहे सामाजिक हो, चाहे आर्थिक हो, हर प्रकार की training JMVD top training system के माध्यम से मिलेगा। और जो जेएमवीडी टॉप ट्रेनिंग सिस्टम में आएगा वो एक दिन टॉप पर जरूर पहुंचेगा। इस उद्देश्य के साथ हम लोग इस सिस्टम को लेकर आगे बढ़ेंगे। आज इसमें हम लोग जो बात करेंगे JMVD NDTW प्रोग्राम। एनडीटीडब्ल्यू का पूरा मतलब New Distributor Training Workshop. एक ऐसा वो वर्कशॉप है जिसमें नए लोगों को बताया जाएगा कि नेटवर्किंग भी क्या है, फिर उसे क्यों करना चाहिए, फिर कैसे करना चाहिए, सारी चीज इसके ऊपर अगले 10 बजे तक आप लोगों के साथ चर्चा होगी, जो अभी 45 मिनट अपने पास बचा है।
दोस्तों, अगर शर्ट का पहला बटन गलत बंद हो जाए तो फिर बाकी बटन सही नहीं बंद हो सकते, आप कुछ भी कर लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि आपके शर्ट का सारा बटन सही बंद हो तो इसके लिए पहली चीज है आपके शर्ट का पहला बटन सही बंद होना चाहिए, आखिरी बटन तभी सही बंद होगा। इसी प्रकार से दोस्तों हमें जानना बहुत जरूरी है कि नेटवर्क मार्केटिंग क्या है, नेटवर्क मार्केटिंग क्यों करें और नेटवर्क मार्केटिंग फिर कैसे करें। आज अधिकतर लोग नेटवर्क मार्केटिंग में या तो प्रभाव की वजह से आ जाते हैं या तो दबाव की वजह से आ जाते हैं और फिर कुछ समय के बाद छोड़ के चले जाते हैं। उनको पता ही नहीं है नेटवर्क मार्केटिंग है क्या। या बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कोई मनी सर्कुलेशन कंपनियों में ज्वाइन कर लेते हैं, या बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बार-बार कंपनी बदलते रहते हैं। मतलब दुनिया भर की चीजें होती हैं क्योंकि उनको नहीं पता वास्तविक नेटवर्क मार्केटिंग है क्या। और जरा सी दिक्कत आती है कुछ लोगों के सामने, जैसे एक बार उनकी टीम टूट गई तो कुछ लोग नेटवर्क मार्केटिंग को छोड़ देते हैं, या उनके साथ कोई जल्दी ज्वाइन नहीं हुआ चार महीने या एक साल तो लोग नेटवर्क मार्केटिंग छोड़ देते हैं, या नेटवर्क मार्केटिंग में लोगों को चेक नहीं आया जल्दी तो छोड़ देते हैं, या बड़ा चेक नहीं आया तो छोड़ देते हैं, या घर में कोई प्रॉब्लम हो गई तो छोड़ देते हैं, या अगर करते भी रहते हैं नेटवर्क मार्केटिंग लोग तो ये नहीं पता कैसे करना है, अपने हिसाब से करते रहते हैं। दोस्तों, जिंदगी की कोई भी शुरुआत हुई वो अपने आप से ही हुई, लेकिन बाद में उसे प्रोफेशन बनाया गया। जैसे दुनिया का पहला हवाई जहाज जिसने बनाया वो किसी यूनिवर्सिटी में पढ़कर नहीं आया था, लेकिन आज जितने हवाई जहाज बन रहे हैं वो सब कोई ना कोई यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए इंजीनियर बना रहे हैं। दुनिया में सबसे पहले जिसने कंप्यूटर बनाया वो किसी यूनिवर्सिटी में कंप्यूटर बनाना नहीं सीखा था, उसकी अपनी सोच थी, लेकिन आज तो कंप्यूटर इंजीनियर ही बना रहे हैं। इसी प्रकार से कोई भी चीज आप ले लीजिए, फिल्मों में कभी कोई आ, फिल्मों के एक्टिंग के स्कूल नहीं होते थे, लेकिन आज तो फिल्मों के एक्टिंग के, नाचने के, गाने के, बजाने के कितने स्कूल हैं। एक समय था खेल का कोई स्कूल नहीं होता था, खेलोगे कूदोगे होगे खराब और पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, लेकिन आज खेल कूद की कितनी पढ़ाई लिखाई हो रही है। जब भी किसी भी क्षेत्र से हमें करोड़ों कमाना है तो हमें उसे प्रोफेशन में लाना पड़ेगा, उस प्रोफेशन को हमें समझना पड़ेगा, छोटी-छोटी बारीकियों को समझना पड़ेगा, क्या करने से इंसान शतक मारता है ये सीखना पड़ेगा, और कौन सी गलती होने से निन्यानबे पर इंसान आउट हो जाता है फिर ये भी हमें समझना पड़ेगा, तभी हमारा सारा डाउट क्लियर हो पाएगा।
तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करते हैं नेटवर्क मार्केटिंग क्या है। दोस्तों नेटवर्क मार्केटिंग एक परिवर्तन है और ये परिवर्तन दो चीजों का है। पहला सामान खरीदने का ये परिवर्तन है, दूसरा पैसा कमाने का ये परिवर्तन है। और अगर आज आप देखें तो सामान खरीदने में भी कई परिवर्तन आ चुके हैं। पहले आप सामान किसी ना किसी रिटेलर से खरीदते थे, फिर आपके पास एक आउटलेट सिस्टम आ गया, फिर आपके पास बिग बाजार, इजी डे, विशाल बड़े-बड़े मॉल आ गए, अब आपके पास ऑनलाइन व्यवस्था आ गई। लेकिन इन सारी व्यवस्था में आप कस्टमर के कस्टमर बने रहे, कहीं भी आप पार्टनर नहीं बन पाए। नेटवर्क मार्केटिंग एक ऐसी व्यवस्था है जहां पर आप खरीदारी करते हैं कस्टमर बनकर नहीं, जहां पर आप खरीदारी करते हैं पार्टनर बनके। सबसे बड़ी बात यह है। दूसरी बात, नेटवर्क मार्केटिंग पैसा कमाने का भी एक परिवर्तन है। आज तक पैसा कमाने के लिए भी लोगों ने बहुत सारे रास्ते चुने। पैसा कमाने के लिए सबसे पहले लोग खेती करते थे, फिर पैसा कमाने के लिए लोग नौकरी करने लगे, फिर पैसा कमाने के लिए लोग दुकान खोलने लगे, फिर पैसा कमाने के लिए लोग डॉक्टर, इंजीनियर, वकील बनने लगे, फिर पैसा कमाने के लिए लोग आज एक्टर बन रहे हैं, राजनीतिक बन रहे हैं, स्पोर्टमैन बन रहे हैं। बहुत सारे तरीके पैसा कमाने के आए, एक के बाद एक। लेकिन अब सबसे अच्छा तरीका, सबसे प्रजातांत्रिक तरीका, सबसे फास्ट तरीका पैसा कमाने का, रुपया कमाने का, करोड़पति बनने का, दोस्तों वो नेटवर्क मार्केटिंग है। आज लोग 60-60 साल काम करते हैं, फिर भी उनके बैंक में एक करोड़ बैंक बैलेंस नहीं हो पाता। लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें 60 साल नहीं, सिर्फ 60 महीने मेहनत करके या सिस्टम से 6 महीने मेहनत करके भी आप अपने पर्स से अपने बैंक बैलेंस हर महीने एक करोड़ रुपया महीना भी कर सकते हैं। और ऐसा बहुत सारे लोग बहुत सारी कंपनियों में कर रहे हैं। तो नेटवर्क मार्केटिंग एक परिवर्तन है सामान खरीदने का भी और पैसा कमाने का भी। कुछ तथ्यों पर हम लोग नेटवर्क मार्केटिंग की बात करेंगे दोस्तों। नेटवर्क मार्केटिंग वह खूबसूरत बिजनेस है जिसने संसार को सबसे ज्यादा करोड़पति दिए हैं। अगले करोड़पति आप हो सकते हो यदि आप ठीक से जान ले कि नेटवर्क मार्केटिंग क्या है। दोस्तों आज बहुत सारे लोगों ने, लगभग सात सौ पंचानबे लोग ऐसे हैं पूरी दुनिया में जिन्होंने डायरेक्ट सेलिंग के माध्यम से अपना एयरजेट खरीदा है। और अभी डॉक्टर आजाद सर से मैंने कमिटमेंट किया है कि बहुत जल्दी डॉक्टर आजाद सर भी जेएमवीडी के माध्यम से पैसा कमा के ऐसे अपना एयरजेट खरीदेंगे।
आज अगर पेपरों की बात करें तो 21वीं सदी की सबसे बड़ी क्रांति डायरेक्ट सेलिंग उद्योग, और ये 2021वीं सदी ही चल रही है, और इस सदी की सबसे बड़ी क्रांति डायरेक्ट सेलिंग उद्योग है जिसमें हम आप सब हैं। बेरोजगारी जैसी समस्या का हल साबित हो सकती है नेटवर्क मार्केटिंग। ये एक छोटा मोटा काम नहीं है दोस्तों, ये बहुत बड़ा वरदान है। इसके बारे में आज समाज में बहुत सारी गलत धारणाएं हैं, गलत बातें फैली हुई हैं, लेकिन उन पर हमें ध्यान नहीं देना। हर अच्छी चीज के बारे में समाज में गलत धारणाएं होती हैं। अब भारत का भविष्य नेटवर्क मार्केटिंग 11/5/2021 का ये पेपर है और हम लोगों के लिए बहुत अच्छी बात है कि हम लोग भारत में रहते हैं और अब भारत का भविष्य नेटवर्क मार्केटिंग में है। दोस्तों, नेटवर्क मार्केटिंग का जैसे मैंने कहा एक परिवर्तन है और परिवर्तन ही लोगों को जीरो बनाता है और परिवर्तन ही लोगों को हीरो बनाता है। आप देखिए, आपके सामने बाएं साइड और दाएं साइड दो फिगर होंगे। बाएं साइड आप देखेंगे वो सारे लोग आपको दिखेंगे जो कभी हीरो थे लेकिन आज जीरो हो चुके हैं, चाहे वो एम्बेसडर कार हो, चाहे वो याहू हो, चाहे एचएमटी घड़ी हो, चाहे मोटोरोला मोबाइल हो, चाहे नोकिया मोबाइल हो, चाहे एटलस साइकिल हो। ये सारे लोग जो परिवर्तन नहीं किए वक्त रहते अपने आप में, जो अपडेट नहीं हुए, इसलिए आउट ऑफ डेट हो गए और आज हीरो होते हुए भी जीरो हो गए। लेकिन आप देखिए दाईं तरफ आपको दिखेगा, चाहे वो मारुति सुजुकी हो जो एम्बेसडर के बाद आई, चाहे वो गूगल हो जो याहू के बाद आया, चाहे वो राडो घड़ी हो जो एचएमटी के बाद आई, चाहे वो मोबाइल हो सैमसंग हो या ओप्पो हो, वीवो हो जो मोटोरोला और नोकिया के बाद आए, चाहे वो हीरो साइकिल हो जो एटलस के बाद आई, ये जितने भी लोग परिवर्तन हो गए, ये सारे लोग तब हीरो नहीं भी थे तो आज हीरो हैं, और अगर तब भी हीरो थे और अपडेट होते रहे तो आज भी हीरो हैं। तो इसी प्रकार से दोस्तों नेटवर्क मार्केटिंग वो एक बहुत बड़ा परिवर्तन है। इसमें जो लोग अभी परिवर्तित हो जाएंगे, अगर आज वो हीरो हैं तो आगे भी हीरो रहेंगे, अगर आज वो जीरो हैं तो आगे हीरो हो जाएंगे। लेकिन जो लोग नेटवर्क मार्केटिंग में परिवर्तित नहीं होंगे, समर्पित नहीं होंगे, वो आज कितने भी बड़े हीरो हैं वो आने वाले समय में जीरो हो जाएंगे और फिर उनको कोई हीरो नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो परिवर्तन में परिवर्तित नहीं हुए।
दोस्तों, नेटवर्क मार्केटिंग में आज तक आपने सुना होगा कि नेटवर्क मार्केटिंग में चार पी बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। कंपनी का प्रोफ़ाइल महत्वपूर्ण होता है, कंपनी का प्लान महत्वपूर्ण होता है, कंपनी का प्रोडक्ट महत्वपूर्ण होता है और कंपनी का पे आउट महत्वपूर्ण होता है। लेकिन आज मैं आप लोगों से कह रहा हूँ कि किसी भी नेटवर्क मार्केटिंग में सात पी बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, चार पी नहीं, सात पी बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, तभी जाके पूर्ण सक्सेस आती है। और दोस्तों, नेटवर्क मार्केटिंग में सबसे पहला पी है लोग। आप जिस नेटवर्क मार्केटिंग में काम कर रहे हैं, उस नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी को चलाने वाले जो मैनेजमेंट हैं, जो मालिक हैं उनके, वो किस सोच से उस नेटवर्क मार्केटिंग को चला रहे हैं, उतनी ही बड़ी कामयाबी आपकी आएगी। क्योंकि आप एक हीरो हो, आप किसी भी कंपनी में काम कर रहे हो, आप उस कंपनी के लिए केवल नेटवर्क बना सकते हो। जैसे आप किसी भी फ़िल्म में केवल एक्टिंग कर सकते हो, आप डांस कर सकते हो, आप नाच सकते हो, आप रो सकते हो, आप हंस सकते हो, आप एक्टिंग कर सकते हो, लेकिन अगर उस फ़िल्म की कहानी और गाने अच्छे नहीं हैं तो आपकी एक्टिंग बेकार हो जाएगी। किस सोच के साथ, जैसे कि मैं जेएमबीडी बताऊँ तो जेएमबीडी ने पहले दिन कहा कि धूम्रपान को छोड़कर कोई ऐसा सामान नहीं बचेगा जो जेएमबीडी में ना आए। जेएमबीडी ने पहले दिन अपना रजिस्ट्रेशन मल्टी ट्रेड में कराया कि हम मल्टीपल प्रोडक्टों को बना सकते हैं, बनवा सकते हैं और बेच सकते हैं। आज कोई भी नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी ने अपना रजिस्ट्रेशन मल्टी ट्रेड में नहीं कराया है, सबने अपना रजिस्ट्रेशन मल्टी लेबल में कराया है, लेकिन जेएमबीडी ने अपना रजिस्ट्रेशन मल्टी ट्रेड में कराया है। यहाँ पर एक मैं छोटा सा उदाहरण देना चाहूँगा। दोस्तों, नेटवर्क मार्केटिंग एक परिवर्तन है, जैसे मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया, लेकिन जब टेलीकॉम का परिवर्तन आया था अपने देश में, भारत में, पहले आप सबको पता है कि अंतर्देशी चलती थी, पोस्ट कार्ड चलते थे, डाकिया आते थे, लेकिन उसके बाद फिर एक परिवर्तन आया टेलीकॉम, और उसमें जो देश की सबसे बड़ी-बड़ी कंपनियाँ थी, चाहे टाटा हो, वो इंडिकॉम लेकर आई, बिरला आइडिया लेकर आई, रिलायंस रिलायंस कम्युनिकेशन लेकर आई, और भारत सरकार बीएसएनएल और एमटीएनएल लेकर आया। ये सारे लोग दिग्गज हैं। आप सोचो कि अगर आज आपको पता चले कि भारत सरकार नेटवर्क मार्केटिंग में आ गई तो क्या माहौल बनेगा। अधिकतर लोग तो ये बोलेंगे भैया सरकारी नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी ज्वाइन करो, सरकारी कंपनी ज्वाइन करो। सरकारी नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी आ गई भैया, उसमें सबसे अच्छा भविष्य है। लेकिन अगर आज टाटा नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी लेकर आ जाए, बिरला नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी लेकर आ जाए, रिलायंस नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी लेकर आ जाए, कितने लोग आज ही पूरा सब कुछ छोड़ देंगे, नहीं भैया टाटा के साथ चलो, वो नेटवर्क मार्केटिंग में आ गई। लेकिन मुझे आप बताइए और आप लोग जरा खुद सोचिए, क्या टाटा इंडिकॉम में टाटा सफल हुआ? आया तो था नेटवर्क मोबाइल सिम लेकर, क्या आइडिया में बिरला उतना सफल हुआ? क्या रिलायंस कम्युनिकेशन उतना सफल हुआ? आज जियो आया है, इसके पहले रिलायंस कम्युनिकेशन क्या उतना सफल हुआ? क्या आज आप बीएसएनएल और एमटीएनएल की सिम लेना चाहते हैं? नहीं। आज मोबाइल कम्युनिकेशन में सबसे ज्यादा सफल कौन हुआ? एयरटेल। और आज भी सबको टक्कर एयरटेल दे रहा है। रेलवे के ब्रॉडबैंड में भी रेलवे अपने ब्रॉडबैंड सिस्टम में ना बीएसएनएल यूज करता है, ना एमटीएनएल यूज करता है, ना जियो यूज करता है, ना टाटा यूज करता है, ना आइडिया यूज करता है, एयरटेल की सर्विस यूज करता है। कहने का मतलब क्या, सुनील मित्तल जो एयरटेल लेकर आए, एयरटेल उनका हार्ट था, लेकिन टाटा इंडिकॉम टाटा ग्रुप का एक पार्ट था, रिलायंस कम्युनिकेशन रिलायंस का एक पार्ट था, बिरला आइडिया बिरला का एक पार्ट था, बीएसएनएल एमटीएनएल भारत सरकार का एक पार्ट था। और आपकी शरीर बिना पार्ट के चल सकती है, लेकिन आपकी शरीर बिना हार्ट के नहीं चल सकती। कई लोग अपने शरीर में से पार्ट निकलवा देते हैं, कुछ लोग हाथ कट जाता है, पांव कट जाता है, कान कट जाता है, कई लोग अपने शरीर में से पेन गर्भाशय निकलवा देते हैं, पित्ताशय निकलवा देते हैं, फिर भी जिंदा रहते हैं, बिना पार्ट के जिंदा रह दे, रहते हैं, लेकिन क्या कोई अपना हार्ट निकलवा के जिंदा रह सकता है? तो इसलिए दोस्तों नेटवर्क मार्केटिंग में भी अब नेटवर्क मार्केटिंग धीरे धीरे फलने फूलने लगा है। और ये समझना बहुत जरूरी है कि हम जिस कंपनी में काम कर रहे हैं उस कंपनी के मालिक का वो कंपनी हार्ट है या पार्ट है, ये बहुत जरूरी है। और दोस्तों मुझे बताते हुए आपको ये गर्व हो रहा है कि नेटवर्क मार्केटिंग में जेएमवीडी बिजनेस दद्दा जी का हार्ट है, हम सभी लोगों का हार्ट है। हमारे पास नेटवर्क मार्केटिंग में या हमारे जीवन में जेएमवीडी का कोई विकल्प, कोई पार्ट मौजूद नहीं है, ये हमारा हार्ट है। और अगर आप लोग JMVD बिजनेस में हैं तो आप एक ऐसी कंपनी में हैं जिसके पीपुल दुनिया की number one direct selling company खड़ी करने के लिए वचनबद्ध हैं और इसीलिए लगातार अच्छे से अच्छे क्वालिटी के प्रोडक्ट अच्छे प्लान के साथ ला रहे हैं और जो लगातार आते रहेंगे। तो कभी भी प्रोफाइल मत देखिए, क्योंकि दुनिया की कोई भी प्रोफाइल किसी पीपुल ने बनाया है।
लेकिन दुनिया का कोई प्रोफ़ाइल एक पीपुल नहीं बना पाया है। लेकिन एक पीपुल ने दुनिया की पता नहीं कितनी सारी प्रोफ़ाइल बना डाली है। तो नेटवर्क मार्केटिंग में प्रोफ़ाइल नहीं, सबसे पहले पीपुल देखें, फिर नेटवर्क मार्केटिंग में आप उत्पाद देखें। आप जिस नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी में काम कर रहे हैं उसके प्रोडक्ट 80 परसेंट लोगों वाले हैं या 20 परसेंट लोगों वाले हैं या 100 परसेंट लोगों वाले हैं, क्योंकि आप दुनिया की सबसे अच्छी कंपनी में काम करें, आप एक व्यापार कर रहे हैं और आज देश का एक व्यापारी है टाटा, लेकिन जिसने केवल 20 परसेंट लोगों के लिए प्रोडक्ट बनाया, ट्रक बनाया, बड़े बड़े कार बनाई, हवाई जहाज़ तक टाटा ने बनाया, तनिष्क शोरूम खोल दिया। लेकिन अगर देखा जाए तो चाय पत्ती, नमक और मसाले कुछ चीजों को छोड़कर टाटा का कोई ऐसा प्रोडक्ट नहीं है जो 100 परसेंट लोग यूज़ करें। सारे प्रोडक्ट 20 परसेंट लोगों के लिए है। लेकिन रिलायंस ने एक ऐसा प्रोडक्ट बनाया जो 100 परसेंट लोग यूज़ कर सकते हैं। पेट्रोल पंप खोल दिया जहाँ एक किसान भी आकर डीजल लेगा, एक बाइक वाला भी पेट्रोल लेगा, एक टाटा वाला भी, मारुति वाला भी, हुंडई वाला भी, सब डीजल पेट्रोल कुछ ना कुछ लेते जाएँगे और इसलिए आज वो नंबर वन है। तो हम जिस भी कंपनी में, आप मान लीजिए एक ऐसी कंपनी में काम कर रहे हैं जहाँ आपके पास एक दिन एक लाख लोगों का नेटवर्क हो गया, लेकिन वो नेटवर्क अब केवल हेल्थ प्रोडक्ट ही खरीद रहा है, या वो नेटवर्क केवल खेती के प्रोडक्ट खरीद रहा है, या वो नेटवर्क केवल बर्तन खरीद रहा है, या वो नेटवर्क केवल एक प्रोडक्ट खरीद रहा है, तो बाकी चीजें तो मार्केट से ही लेगा जिससे आपको कोई टर्नओवर नहीं मिलने वाला। या उस कंपनी के रेट इतने महँगे हैं कि जो लोग ज्यादा कमा रहे हैं वो तो खरीद सकते हैं, जो लोग नहीं कमा रहे उतना वो नहीं खरीद रहे, वो मार्केट के प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, तब भी आपका नुकसान होगा। तो प्रोडक्ट देखें, प्रोडक्ट के साथ फिर प्रोडक्ट की प्राइस, कीमत देखें, इसके बाद फिर प्लान देखें। प्लान से पैसा आता है। दोस्तों आज कोई नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी नहीं है ऐसी जो सिंगल ज्वाइनिंग पर पैसा दे, सिंगल लाइन पर पैसा दे, डायरेक्ट इनकम दे, पॉइंट इनकम अनलिमिटेड दे, अवेयरनेस 50 परसेंट दे, दो ही लाइनों के बिज़नेस पर रॉयल्टी इनकम भी दे और फंड इनकम भी दे। आज बहुत सारी कंपनियाँ फंड इनकम देती हैं लेकिन उनके साथ कोई एक्स्ट्रा इनकम नहीं देती। अगर व्यक्ति को फंड कार फंड आ रहा है तो कार फंड के अलावा कोई इनकम नहीं आ रही है। लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग प्लान में आप जेएमवीडी का प्लान देखेंगे तो इसमें जब आपको कार फंड आ रहा है तो उसके साथ आपको रॉयल्टी और टेक्निकल फंड अलग से आ रहा है। ये सबसे बड़ी खासियत है। स्टोर अवेयरनेस कहीं नहीं है। आपको आप देखिए, आप डायरेक्ट इनकम आपकी डाउनलाइन कर रहा है उसका भी अवेयरनेस आपको आएगा, वो पॉइंट बना रहा है उसका भी अवेयरनेस आपको आएगा, वो फंड अचीव करेगा उसका भी अवेयरनेस आपको आएगा। ऐसा कहीं नहीं है। दुनिया का नंबर वन प्लान आज जेएमवीडी में आपकी कंपनी के पास है।
पे आउट दुनिया में बहुत सारी कंपनियाँ हैं जो तीसरे महीने पैसा देती हैं। दुनिया में बहुत सारी कंपनियाँ हैं जो कितनी भी मेहनत कर लो, एक लाख रुपया कमाने के लिए सत्तर सत्तर लाख का टर्नओवर देना पड़ता है, तब एक लाख का पे आउट आता है। लेकिन जेएमवीडी एक ऐसी कंपनी है जिसमें आप साढ़े चार से पाँच लाख का टर्नओवर देकर भी एक लाख रुपए का पे आउट ले सकते हैं, जिसमें आप छह महीने सिस्टम से काम करके एक करोड़ रुपए तक का पे आउट ले सकते हैं। तो दोस्तों, पीपल भी देखना ज़रूरी है, प्रोडक्ट देखना भी ज़रूरी है, प्राइस देखना भी ज़रूरी है, प्लान देखना भी ज़रूरी है, पे आउट देखना भी ज़रूरी है, लेकिन इसके बाद परफॉर्मेंस देखना भी ज़रूरी है। ये हर मीटिंग में बताया जाता है, बहुत सारे लोगों से मैंने सुना है, कंपनी का प्रोफ़ाइल क्या है, कंपनी का प्लान क्या है, कंपनी का प्रोडक्ट क्या है, कंपनी का पे आउट क्या है। भैया, दुनिया की नंबर वन कंपनी आपके पास हो, दुनिया का नंबर वन प्लान आपके पास हो, प्रोडक्ट हो, प्राइस हो, सब कुछ हो, अगर आपकी परफॉर्मेंस नहीं है तो प्रोफ़ाइल से आपकी प्रोफ़ाइल बनने वाली नहीं है। और आज ये बहुत सारे लोगों ने सीख लिया जिनको नेटवर्क मार्केटिंग की एबीसीडी नहीं पता है, जो महीने में एक ज्वाइनिंग नेटवर्क मार्केटिंग में नहीं करा पाते, इतने बड़े बड़े धुरंधर हैं, उनको आप किसी नए व्यक्ति के सामने बिठा दीजिए, वो सबसे पहले पूछेंगे कंपनी का प्रोफ़ाइल क्या है, मेरे पास दस साल का अनुभव है, परफॉर्मेंस क्या है, इस पर अगर उनसे चर्चा कीजिए तो उनको बुरा लग जाएगा। लेकिन याद रखिए, नेटवर्क मार्केटिंग दुनिया का सबसे अच्छा क्षेत्र है, लेकिन इसमें सबसे अच्छी चीज़ें उन्हीं को मिली हैं जिन्होंने परफॉर्मेंस दिखाया। परफॉर्मेंस क्या है? अब परफॉर्मेंस पे अगर बात किया जाए तो दोस्तों, कभी आप लोगों ने देखा है लाइफ बॉय साबुन का प्रचार? लाइफ बॉय साबुन के प्रचार के साथ किसी भी अतिरिक्त साबुन का प्रचार जब कोई कंपनी कराती है तो जो दूसरा साबुन वो दिखाती है उसमें वो सैकड़ों कीटाणु दिखाती है, लेकिन जो लाइफ बॉय या डिटोल का प्रचार दिखाती है उसमें केवल वो एक दो कीटाणु दिखाती है। क्या इस पर सवाल नहीं उठ सकता कि हम लाइफ बॉय डिटोल क्यों लें, एक दो कीटाणु तो इसमें भी बची जा रहे हैं, कौन सा ये हंड्रेड परसेंट क्लीन कर रहा है? लेकिन दोस्तों, ये प्रकृति का नियम है, हंड्रेड परसेंट क्लीन कहीं नहीं है।
हंड्रेड परसेंट कहीं नहीं है। और इस दुनिया में जितने भी बड़े बड़े अचीवर हैं, उन्होंने उन कंपनियों में काम करके अपने को दुनिया का सबसे बड़ा अचीवर नहीं बनाया जिन कंपनियों में कोई कमी नहीं थी, बल्कि उन्होंने अपना परफॉर्मेंस सुधारा और जैसी कंपनी थी, जो प्रोडक्ट था, जो प्लान था, जो सिस्टम था, कंपनी को नहीं बदला, अपने को बदला, कंपनी के लिए नेटवर्क बनाया, ज़्यादा नेटवर्क बनाया, लाखों करोड़ों का नेटवर्क बनाया और उसी कंपनी से, उसी प्लान से, उसी प्रोडक्ट से ऐसे ऐसे उदाहरण पेश किए मार्केट में कि दुनिया के बहुत सारे लोग उस कंपनी में आना चाहते हैं या आने का मन बना रहे हैं, या जो छोड़कर चले गए वो लोग भी उन लोगों को देखकर वापस आ रहे हैं। उन्होंने ऐसा परफॉर्मेंस किया। परफॉर्मेंस ये बहुत बड़ी बात है। और अगर आपको दुनिया का सर्वोत्तम अचीवर बनना है दोस्तों, दुनिया में अभी तक सत्तर करोड़ लोगों से ज़्यादा ऐसे लोग हैं जो किसी ना किसी नेटवर्क मार्केटिंग में ज्वाइन हैं, लेकिन सत्तर करोड़ लोगों में से केवल सात सौ लोग अपना एयरजेट खरीद पाए हैं। एक परसेंट रिज़ल्ट भी नहीं है ये। सत्तर करोड़ का एक परसेंट भी सात लाख होता है, यहाँ पर सत्तर लाख होता है और यहाँ पर केवल सात सौ लोग ऐसे हैं जो नेटवर्क मार्केटिंग में एयरजेट खरीद पाए हैं, क्योंकि वो सात सौ लोग ऐसे हैं जिन्होंने वो परफॉर्मेंस दी उस कंपनी में डट कर, खट कर। तो आप सबको, हम सबको ये ध्यान रखना पड़ेगा और हमें रोज अपनी परफॉर्मेंस को देखना पड़ेगा, वरना कंपनी कितना भी अच्छा प्लान कर दे, कंपनी कितना भी अच्छा प्रोडक्ट ले आए, प्राइस ले आए, जो कंपनी के हाथ में है कंपनी सब कुछ कर देगी, लेकिन जो नेटवर्कर के हाथ में है, अगर वो नेटवर्कर नहीं करेगा, वो परफॉर्मेंस नहीं दिखाएगा, तो दुनिया का सबसे बड़ा अचीवर कभी नहीं बन पाएगा। और जो लोग ऐसा दिखाएँगे वही दुनिया के आने वाले समय में सबसे बड़े अचीवर बन पाएँगे और वही आने वाले समय में एक लग्जरी वाला जीवन इस दुनिया में जिएँगे। सातवां दोस्तों, परफॉर्मेंस के बाद पैशन, सब्र भी होना बहुत जरूरी है। बड़ी कामयाबी एक दिन में नहीं आती, लेकिन एक दिन जरूर आती है। जो इंसान सब्र के साथ, आप लोग साईं बाबा का नाम सुने होंगे, साईं बाबा के हर मंदिर पर दो शब्द लिखा होता है, श्रद्धा सबरी। आपको पता है इन दोनों शब्दों का मतलब? श्रद्धा का मतलब साईं बाबा ने बताया कि आपको अपने काम में श्रद्धा होनी चाहिए। जैसे उन्होंने कहा सबका मालिक एक है, उन्होंने इस बात में श्रद्धा रखी, चाहे उनके ऊपर कूड़ा फेंक दिया गया, चाहे उनको किसी ने गाली दे दी, चाहे उनको लाठी मार दिया गया, चाहे उनको कुछ भी किया गया, उन्होंने श्रद्धा रखा कि सबका मालिक एक है। और उन्होंने सबरी का मतलब होता है सब्र, उन्होंने सब्र रखा। पहले वो इंसान बने और इंसान बनने के बाद उन्होंने अपने कर्मों में श्रद्धा रखी और उस श्रद्धा को रखने के बाद आज वो कितने मंदिरों के भगवान बन गए हैं। एक दिन में भगवान नहीं बने, लेकिन एक दिन जरूर भगवान बने, क्योंकि उन्होंने सब्र रखा। और कई लोग ऐसे होते हैं दोस्तों, जब उनका आखिरी साल चल रहा होता है, जब उनका आखिरी इम्तिहान चल रहा होता है, जहां के बाद वो गुरु होने वाले होते हैं, वहीं से फिर वो शुरू हो जाते हैं। निन्यानबे पर जरूर सांप काटता है, ये याद रखना, चाहे सांप सीढ़ी का खेल हो, चाहे जीवन का खेल हो, निन्यानबे के अंक पर, निन्यानबे के रन पर इंसान अधिकतर आउट हो जाता है, क्योंकि वो वहां सब्र नहीं कर पाता, गलत शॉट खेल देता है। दोस्तों, अगर दुनिया का सबसे बड़ा अचीवर हमें आपको बनना है तो सब्र करना भी सीखना पड़ेगा, वरना हमारी कब्र अपने आप खुद जाती है और इंसान उसके अंदर जाकर जीरो हो जाता है। तो ये सात पी जरूर याद रखिए, तभी आपको एक बहुत बड़ी सफलता मिल पाएगी। दोस्तों, आज बहुत सारी नेटवर्क मार्केटिंग कंपनियां भारत नहीं पूरे विश्व में नेटवर्क मार्केटिंग को लेकर आ रही हैं और बहुत सारे लोगों को सफल बना रही हैं। जेएमबीडी भी एक नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस कंपनी है जो 2012 से शुरू हुई है, लेकिन आज बहुत सारी नेटवर्क मार्केटिंग कंपनियों से जेएमबीडी अलग है। जेएमबीडी आप किसी भी कंपनी को देख लीजिए, या तो हेल्थ का प्रोडक्ट, या तो किचन का प्रोडक्ट, या तो ब्यूटी प्रोडक्ट मिलेगा, लेकिन जेएमबीडी एक ऐसी अपग्रेड कंपनी है जिसमें गुड मॉर्निंग से गुड नाइट तक आपको सब कुछ मिलेगा। प्राइस अन्य कंपनियों में 20% लोगों को ध्यान में रखकर रेट तय होता है, जेएमबीडी ने 100% लोगों को ध्यान में रखकर रेट तय किया है।
और कंपनियों में जो प्लान है वो या तो मल्टी लेग है या तो बाइनरी है, लेकिन जेएमबीडी में टू लेग अपग्रेड प्लान है। और कंपनियों में प्रोडक्ट की क्वांटिटी आप जो पाएँगे 10 प्रोडक्ट, 50 प्रोडक्ट, 100 प्रोडक्ट, 300 प्रोडक्ट, इतने ही प्रोडक्टों में कंपनियाँ 60-60 साल से चल रही हैं, लेकिन जेएमबीडी मात्र 10 सालों में 600 प्रोडक्टों पे काम कर रहा है। किसी भी कंपनी में आप सिंगल ज्वाइनिंग पर पैसा नहीं पाएँगे जो जेएमबीडी में मिलेगा। किसी भी कंपनी में सिंगल लाइन पर पैसा नहीं है जो जेएमबीडी में मिलेगा। नेटवर्क इनकम कुछ कंपनियाँ देती हैं, कुछ नहीं देती हैं, रिपर्चेज इनकम ही देती हैं, लेकिन जेएमबीडी बिजनेस में आप अनलिमिटेड नेटवर्क इनकम ले सकते हैं। रिपर्चेज इनकम हर कंपनी देती है, जेएमबीडी भी देती है, लेकिन अनलिमिटेड देती है। कंपनी टर्नओवर में शामिल होने का मौका किसी भी कंपनी में आप देखेंगे तो बहुत बड़ा टर्नओवर करने के बाद मिलता है। जेएमबीडी में पांच लाख बीबी, पांच लाख बीबी छह महीने करके शामिल हुआ जा सकता है। और स्टोर अवेयरनेस किसी कंपनी में नहीं है जो जेएमबीडी में दो परसेंट है। तो अन्य कंपनियों से जेएमबीडी का प्लान बहुत अपडे, अपडेट है, बहुत अपग्रेड है। इस पर केवल हम सबको परफॉर्मेंस करने की जरूरत है। जेएमबीडी के बारे में दोस्तों और गहराई से अगर आप जानकारी चाहते हैं तो JMVD Multitrade private limited company का पूरा नाम है। 2012 में इसकी शुरुआत हुई है, एक उत्पाद के साथ शुरुआत हुई है, अब तक 600 उत्पाद है। 25 राज्य में मैजिक कॉर्नर स्टोर, बाजार और मॉल जेएमबीडी के खुल चुके हैं। विदेशों में भी इसकी शुरुआत हो गई है और लाखों ग्राहक आज जेएमबीडी के माध्यम से स्वस्थ और समृद्ध हो रहे हैं। आने वाले समय में दोस्तों जेएमबीडी का ऐसा आपको विस्तृत छह मंजिला कॉन्सेप्ट मिलने वाला है, जिसमें आपको टू व्हीलर दिखेगा, फोर व्हीलर दिखेगा, एफएमसीजी शोरूम दिखेगा, हेल्थ केयर दिखेगा, इलेक्ट्रॉनिक दिखेगा, रेस्टोरेंट दिखेगा, सिनेमा हॉल दिखेगा, ऐसे बहुत कुछ होने वाला है। लेकिन जो दोस्तों जेएमबीडी में मैंने कहा ना परफॉर्मेंस, जेएमबीडी में जब एक प्रोडक्ट था, जब जेएमबीडी में कुछ भी नहीं था, केवल एक सपना था, होगा कोई भी चीज होगा, एक दिन जेएमबीडी में दूसरा प्रोडक्ट भी आएगा, होगा, सब कुछ होगा। लेकिन जेएमबीडी शुरू होने के पहले दिन से जो इंसान, जो एक सबसे अच्छी शख्सियत ने जेएमबीडी का हाथ थामा और आज तक जेएमबीडी का हाथ नहीं छोड़ा, और आज पता नहीं कितने हजारों लोगों को उन्होंने जेएमबीडी से जोड़ा, उस प्लान के साथ, उस प्रोडक्ट के साथ, आज वो जेएमबीडी के माध्यम से करोड़ों रुपया कमा चुके हैं।
आज वो पूरे भारत के लिए एक उदाहरण बन चुके हैं, क्योंकि उन्होंने परफॉर्मेंस करके दिखाया। आज आप सब उनको देखकर मोटिवेट होते हैं। आज भी अभी आज़ाद सर का फ़ोन आया था, सर मैंने नो ज्वाइनिंग शाम तक करा दी। रोज फ़ोन करके अपना अपडेट देते हैं, रोज फ़ोन करके बताते हैं कितने लोग ऐसा करते हैं। जो ऐसा करते हैं वही एक दिन आज़ाद सर की तरह बनेंगे। तो दोस्तों आज आज़ाद सर, अभी देखिए एक लाख तीस हज़ार आठ सौ सैतालीस का चेक सर को मिला, लेकिन ये टीडीएस और जो आपका रिपर्चेज क्लब में पैसा होता है उसको काट के है, वरना ये चेक डेढ़ लाख से ऊपर था। तो आज एक बहुत अच्छा चेक ले रहे हैं और आज बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जेएमबीडी को एज ए करियर अपना रहे हैं और बहुत सारा कुछ जेएमबीडी से ले रहे हैं। आज इस तरीके से जेएमबीडी अपने हर व्यक्ति के उत्थान के लिए सेमिनार, ट्रेनिंग, डिप्लोमा, बहुत कुछ सारी चीज़ें यहाँ पर करती है और अभी इकतीस जनवरी को भी बहुत बड़ा कुछ किया जाने वाला है। आज़ाद सर ने ये अपनी नई कार खरीदी। तो आज ऐसे बहुत सारे लोग हैं दोस्तों जो जेएमबीडी के माध्यम से एक अपनी सपनों वाली ज़िंदगी को जीने की शुरुआत कर चुके हैं। बहुत सारी लेडीजें हैं, बहुत सारे लोग हैं। आज विधायक श्रेणी के भी लोग जेएमबीडी बिज़नेस को ज्वाइन कर रहे हैं और आने वाले समय में ऐसे बहुत कुछ आपको मिलने वाला है। लेकिन दोस्तों याद रखिएगा, नेटवर्क मार्केटिंग बिज़नेस हम आप कर रहे हैं और नेटवर्क मार्केटिंग बिज़नेस में प्रोडक्ट ज़्यादा महत्वपूर्ण प्लान है, प्रोडक्ट से ज़्यादा महत्वपूर्ण प्लान है और प्लान ही नेटवर्क मार्केटिंग में इसकी जान है। तो अगर आपको इसका प्लान किसी को दिखाना है तो वो आप कैसे दिखाएँगे, इस पर चर्चा करते हैं। लोगों से आप एक बात बोलेंगे कि किस्मत बदलने के लिए इंसान बहुत कुछ करता है। आप सामने वाले से बोलेंगे कि अब तक किस्मत बदलने के लिए आपने बहुत कुछ किया होगा, बहुत सारी पूजा पाठ की होगी, एक ही हाथ में एक ही उंगली में बहुत सारी अंगूठियाँ आपने पहनी होंगी कि मेरी किस्मत बदल जाए। लेकिन आज मैं आपको कह रहा हूँ कि आपको अपनी किस्मत बदलने के लिए बस आपको अपने घर का रैपर बदलना है। रैपर बदलिए और किस्मत बदलिए, ये एक स्लोगन आप बना सकते हैं। रैपर बदलिए और करोड़ों रुपए महीने कमाएँ, ये भी आप लोगों के बीच रख सकते हैं। इस तरीके से आपको लोगों को प्लान देना है कि खरीदारी करना आपका शौक है या मजबूरी, आप लोगों से पूछ सकते हैं। तो लोग एक ही बात बोलेंगे, कुछ लोग बोलेंगे शौक है, कुछ लोग बोलेंगे मजबूरी है, लेकिन तब आपको बोलना है नहीं सर, घर के लिए किचन और बाथरूम प्रोडक्ट खरीदना ये आपका शौक नहीं, ये मजबूरी है। और अगर ये मजबूरी ही आपको करोड़ों रुपया कमाने वाला बन जाए तो कैसा रहेगा। तो लोगों के अंदर एक इच्छा जागृत होगी कि कैसे ये हो सकता है। फिर आपको उनको बताना है कि देखिए, आज आप किसी भी दुकान से उत्पाद खरीदते हैं तो क्या वहाँ शुद्धता की गारंटी मिलती है? नहीं मिलती है। डिस्काउंट मिलता है? नहीं मिलता है। बोनस मिलता है? नहीं मिलता है। कोई फ्री उत्पाद नहीं मिलता है। करोड़ों कमाने का मौका नहीं मिलता है। लेकिन अगर यही सारी चीजें आप जेएमबीडी से करेंगे तो शुद्धता की हंड्रेड परसेंट गारंटी मिलेगी, दस से साठ परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, छह से बाईस परसेंट बोनस मिलेगा, साल में दो बार आपको फ्री उत्पाद मिलेगा। और हर और छह महीने में अगर आपने मेहनत कर ली तो आपको करोड़ों कमाने का मौका भी मिलेगा। और आज जेएमबीडी के पास ऐसे 600 प्रोडक्ट है जिसके आप पार्टनर बन जाएँगे। जेएमबीडी करोड़ों रुपया महीना कहाँ से देगा, इसके ऊपर आप लोगों से जो चर्चा करेंगे और आप भी समझ लीजिए। दोस्तों, आज आप सब, हम सब ग्राहक हैं और हम सब जो भी सामान लाते हैं किसी रिटेलर से लाते हैं। रिटेलर के माध्यम से ही हमें सामान मिलता है और रिटेलर जो सामान लाता है वो डिस्ट्रीब्यूटर से लाता है, अपने घर में वो नहीं बनाता है। डिस्ट्रीब्यूटर जो सामान लाता है वो किसी कंपनी से लाता है और कंपनी सामान बनाने के बाद सबसे पहले प्रचार करती है और फिर डिस्ट्रीब्यूटर रिटेलर के माध्यम से हम तक माल पहुँचता है और जो माल पचास रुपए में तैयार होता है वो हमारे आप तक आते आते डेढ़ सौ रुपए का हो जाता है। अब आप सोचिए कि आज प्रचार करने वाले डिस्ट्रीब्यूटर, रिटेलर ये सब करोड़पति हैं या नहीं? कहीं ना कहीं यही पैसा जेएमबीडी बिजनेस कंपनी सीधा और सीधा आप पार्टनर होते हैं, आप कस्टमर नहीं होते हैं। और जो बीच में ये लोग पैसा बांट रहे थे उसी पचहत्तर परसेंट पैसे का कंपनी आपको पार्टनर बना देती है। जेएमबीडी बिजनेस में आकर आप पचहत्तर परसेंट पैसे के पार्टनर बन जाते हैं और यहीं से आपके करोड़ों कमाने के सफर की शुरुआत हो जाती है। आपकी खरीदारी आपका बिजनेस बन जाता है और आप एक व्यापारी बन जाते हैं। छह माह में करोड़ों महीने कैसे आएँगे? दोस्तों, पहला महीना आपने छह हजार रुपए के प्रोडक्ट से शुरुआत की। आपकी टीम दस लोगों की आप टीम बनाइए अपनी शुरुआत करने के बाद आपकी डायरेक्ट आमदनी जो होगी वो चार हजार रुपए होगी, चार सौ रुपए एक व्यक्ति के हिसाब से। पॉइंट आमदनी आपकी एक हजार रुपए होगी क्योंकि आपके पांच पॉइंट बनेंगे। इस तरीके से आप अपनी टीम सेट करेंगे और आपकी टोटल आमदनी पांच हजार। तो लोगों को बताइए कि आपने छह हजार में बिजनेस शुरू किया, दस लोगों को इस बिजनेस को छह हजार में शुरू कराया और आपने पांच हजार रुपया कमा लिया। दूसरे महीने आपके दस लोग अपने दस लोग लाएँगे। अब आपने दोबारा छह हजार का सामान नहीं खरीदा, बस उनके दस लोगों के साथ ये काम किया आपकी टोटल टीम दूसरे महीने सौ लोगों की होगी। आपको डायरेक्ट आमदनी नहीं आई, लेकिन आपकी पॉइंट आमदनी दस हज़ार होगी, क्योंकि सौ टीम पर पचास आपके पचास पॉइंट बन रहे हैं और दो सौ रुपए के हिसाब से आपको दस हज़ार रुपया पॉइंट आएगा और अवेयरनेस आमदनी आपको आएगी बीस हज़ार, क्योंकि आपके जो ये दस लोग हैं, इन्होंने चालीस हज़ार रुपया कमाया है चार चार सौ के हिसाब से और उसका फिफ्टी परसेंट बीस हज़ार आपको अवेयरनेस आमदनी आएगी और आपकी टोटल आमदनी होगी दूसरे महीने तीस हज़ार। तीसरे महीने आपके सौ लोग अपने दस लोगों को छह छह हज़ार का सामान देंगे, हज़ार लोगों की टीम होगी, आपको डायरेक्ट आमदनी नहीं आएगी, लेकिन केवल पॉइंट आमदनी आपकी एक लाख होगी, क्योंकि 500 पॉइंट बन रहे हैं और मैं इसमें अभी अवेयरनेस आमदनी नहीं जोड़ रहा हूँ, केवल तीसरे महीने आपकी एक लाख ही आमदनी दिखा रहा हूँ, जबकि अवेयरनेस आमदनी भी इसमें जुड़ेगी, रिपर्चेज आमदनी भी इसमें जुड़ेगी। चौथे महीने हज़ार लोग केवल दस लोगों को छह छह हज़ार का सामान दे दें, आपके दस हज़ार लोगों की टीम है और केवल पॉइंट आमदनी दोस्तों आपकी दस लाख होगी। और पाँचवें महीने आपके दस हज़ार लोग दस लोगों को सामान दे दें, एक लाख लोगों की टीम होगी और केवल पॉइंट आमदनी ही आपकी एक करोड़ होगी। आप सोचिए इसमें जब अवेयरनेस आमदनी जुड़ेगी, इसमें रिपर्चेज आमदनी जुड़ेगी, तो यही इनकम कहाँ जाएगी? छह महीने में एक करोड़, जबकि पाँच महीने में एक करोड़ आ रहा है, एक महीना अभी बचा हुआ है और ये आगे भी आएगा। अब यहाँ आपको समझने वाली बात क्या है दोस्तों, आपको उनको छह हज़ार के प्रोडक्ट पर दस परसेंट फोकस करना है, आपको उनकी नजर बार बार एक करोड़ पे लानी है। अगर आप उनके दिल और दिमाग में एक करोड़ का पे आउट घुसाने में कामयाब हो गए तो आप वहाँ से छह हज़ार रुपया लेकर उठेंगे। लेकिन अगर आप उनके दिमाग में प्रोडक्ट घुसाने में कामयाब रहे, एक करोड़ रुपए का पे आउट घुसाने में कामयाब नहीं रहे, तो हो सकता है आपका 600 का भी सामान ना बिके। दूसरी बात में आप समझें, आज लेडीजें इस व्यापार को कितने अच्छे से कर सकती हैं। हर लेडीज किसी चाय के डिब्बे में, किसी आटे के डिब्बे में, किसी चावल के डिब्बे में, किसी तकिए के नीचे, किसी किताब के अंदर पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार इकट्ठा करती है अपनी ज्वेलरी को बनवाने के लिए। अगर हर लेडीज इस काम को कर ले और दस दस लेडीजों से वो छह छह हज़ार रुपए का सामान दे दे जिसमें अड़तीस प्रोडक्ट मिल रहा है, तो हर लेडीज पाँच महीने में करोड़पति हो सकती है। ऐसे ही जेंट्स भी कर सकते हैं, हर आदमी के पास उसके दस अपने दोस्त हैं।
दस लोगों से छह छह हज़ार रुपया ले, बदले में उनको सामान दे और पाँच महीने में इस प्लान पे काम करे तो दोस्तों अगले पाँच साल के अंदर दुनिया की सबसे ज़्यादा और सबसे जल्दी करोड़पति पैदा करने वाली कंपनी जेएमबीडी बन सकती है और दुनिया के सबसे ज़्यादा और सबसे जल्दी करोड़पति पैदा करने वाले लीडर आप सब लोग बन सकते हैं। और दोस्तों ये नेटवर्क की ताकत है, आप देखिए कि आज मार्क जुकरबर्ग 105 अरब डॉलर के मालिक हैं। टोटल 105 अरब नहीं दोस्तों, अभी इनकी उम्र 600 साल नहीं है, ये भी अभी 50, 55, 60 साल के ही होंगे, लेकिन 105 अरब डॉलर के मालिक हैं क्योंकि इनके पास नेटवर्क है। और जो नेटवर्क लगातार बढ़ रहा है, क्योंकि हर दिन कोई ना कोई फेसबुक ज्वाइन कर रहा है, हर दिन कोई ना कोई फेसबुक ज्वाइन कर रहा है। ये नेटवर्क की ताकत है। पाँचवें महीने में जो एक करोड़ आपको आ रहा है वो नेटवर्क की ताकत से आ रहा है। नेटवर्क की ताकत है कि आज गूगल एक ट्रिलियन डॉलर से ज़्यादा का आज मालिक है, एक ट्रिलियन डॉलर से ज़्यादा का। ये गूगल आप खुद सर्च करके देख सकते हैं गूगल पे कि गूगल का नेटवर्थ क्या है। आज जो कभी दस रुपए के मोहताज होते थे, जिन्होंने एक बैंक नहीं खोला, लेकिन आज पेटीएम के माध्यम से पंद्रह हज़ार करोड़, पंद्रह करोड़ नहीं दोस्तों, पंद्रह हज़ार करोड़ के मालिक हैं, क्योंकि उनके पास नेटवर्क है। मोबाइल रिचार्ज करने वाला, पैसा भेजने वाला, पेटीएम नहीं पेटीएम करो, नेटवर्क है। आज जोमेटो के मालिक 2200 करोड़ का नेटवर्क है। ओयो होटल आज विदेशों में फैल चुका है, चाइना में, इंग्लैंड में, हर जगह। 2012 में शुरू हुआ आज ओयो का सफर, पता नहीं कितने डॉलर का नेटवर्क आज ये बना चुके हैं। ये आप गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं। उन्नीस सौ उनहत्तर में कोई सोच सकता था पानी बिकेगा, लेकिन केवल पानी पीने वालों का नेटवर्क बना के आज 2021 में बिस्लेरी 3000 करोड़ की कंपनी है। दोस्तों यहाँ पर देखिए लिखा है मैंने, सफलता समय मांगती है। ये है अंतिम शब्द, सब्र। लेकिन इसके बाद परफॉर्मेंस भी किया। परफॉर्मेंस के साथ सब्र होना बहुत जरूरी है। उन्नीस सौ उनहत्तर में शुरू हुई और आज 3000 करोड़ का। ऐसे आने वाले समय में एक दिन आपके साथ होगा जो नेटवर्क बनाने का मौका आपको जेएमबीडी दे रहा है। अक्षय कुमार जी आज 240 मिलियन डॉलर का नेटवर्क है इनके पास, कुछ नहीं करते, केवल दर्शकों का नेटवर्क है।
दोस्तों, नेटवर्क मार्केटिंग दुनिया का सबसे अनोखा बिजनेस है। नेटवर्क मार्केटिंग ने दुनिया में अब तक सबसे ज्यादा करोड़पति दिए हैं। नेटवर्क मार्केटिंग एक दूध है जिससे आप सब कुछ बना सकते हैं, बस बनाना आता हो। नेटवर्क मार्केटिंग में जैसे मैंने आपको दिखाया, 700 से ज्यादा लोगों ने अब तक एयरजेट खरीद लिया है। पूरी दुनिया में सत्तर लोग, सत्तर करोड़ लोग से ज्यादा नेटवर्क मार्केटिंग में है, लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग से एयरजेट केवल 70 लोग खरीद पाए, क्योंकि वो सूत्र केवल 70 लोगों को पता है। और दोस्तों, नेटवर्क मार्केटिंग में जो सफलता का सूत्र है वो है learning multiply working equal result. कुछ लोग इसमें लर्निंग जीरो करते हैं, वर्किंग 100% करते हैं, लेकिन जीरो के साथ जो भी गुणा होता है वो जीरो हो जाता है। कुछ लोग लर्निंग 100% करते हैं, वर्किंग जीरो करते हैं और अंत में वो जीरो हो जाते हैं। वही नेटवर्क मार्केटिंग में सफल हुए हैं जिन्होंने लर्निंग 100% की, वर्किंग 100% किया और उनके पास आज रिजल्ट 100% है। दोस्तों, नेटवर्क मार्केटिंग में जो लर्निंग के तरीके हैं वो अपलाइन से हैं, कंपनी के टूल से हैं, होम मीटिंग से हैं, ग्रुप मीटिंग से हैं, सेमिनार से हैं, डिप्लोमा से हैं, एनिवर्सरी से हैं, यूट्यूब से हैं, सफल लोगों की वीडियो देखकर आप लर्निंग कर सकते हैं और सबसे बड़ा जूम से है, जो आज हम सारे लोग जूम से इस वीडियो को, इस पूरी ट्रेनिंग को ले रहे हैं। दोस्तों, नेटवर्क मार्केटिंग हो गया है, जेएमबीडी हो गया, इसको हम क्यों करें, इस पर अगर हम चर्चा करें तो दोस्तों स्वस्थ शरीर के लिए आज मार्केट में कोई ऐसी दुकान नहीं है जो 100% ओरिजिनलिटी की गारंटी देती हो। ये जेएमबीडी में मिल रहा है, इसलिए आप जेएमबीडी करें। जेएमबीडी में 6 महीने आप अपने घर का सारा प्रोडक्ट यूज करें और फ्री में फूड सप्लीमेंट पाएं और अपने आप को स्वस्थ रखें, इसलिए आप जेएमबीडी करें। तो अगर आपको अपने शरीर से प्यार है, अगर आपका शरीर रहा तभी आप दुनिया में रह पाएंगे, तो इसलिए तो जरूर आपको जेएमबीडी करना चाहिए। ये बात समझनी चाहिए और लोगों को समझानी चाहिए कि स्वस्थ शरीर के लिए जेएमबीडी बहुत जरूरी है। एक्स्ट्रा इनकम के लिए आप जेएमबीडी कीजिए, अनलिमिटेड इनकम के लिए आप जेएमबीडी कीजिए, समय की आजादी के लिए आप जेएमबीडी कीजिए। अगर आपके पास समय नहीं है तो आप 6 महीने या 60 महीने जेएमबीडी करके देखिए, सिस्टम से आपके पास पैसा भी होगा और समय भी होगा। सुरक्षित भविष्य के लिए आप जेएमबीडी कीजिए, मान सम्मान के लिए आप जेएमबीडी कीजिए। जैसे अभी आपने देखा आज डॉक्टर आजाद साहब मान सम्मान भी पा रहे हैं, पैसा भी कमा रहे हैं। एक बहुत अच्छे सर्कल के लिए आप जेएमबीडी कीजिए। एक व्यक्ति का जन्मदिन होता है, उसके रिश्तेदार नहीं आते, और अभी डॉक्टर आजाद सर का जन्मदिन मनाने पूरे भारत के लीडर गए हुए थे। ये एक सर्कल है जो नेटवर्क मार्केटिंग के माध्यम से बना है। पूरा देश घूमने के लिए आप जेएमबीडी कीजिए, पूरी दुनिया घूमने के लिए आप जेएमबीडी कीजिए, नेटवर्किंग कीजिए, क्योंकि अभी जेएमबीडी बिजनेस विदेशों में भी शुरू होने जा रहा है। एक लग्जरी लाइफ जीने के लिए आप जेएमबीडी कीजिए और रोज फुर्सत निकाल के ऐसे सफल लोगों की वीडियो ज़रूर देखिए यूट्यूब पर, जो नेटवर्क मार्केटिंग की किसी भी कंपनी की वजह से एक लग्जरी लाइफ जी रहे हैं और वहाँ से सीखिए कि अगर हम नेटवर्क मार्केटिंग में टिक गए तो ऐसी लग्जरी लाइफ हमें मिलेगी। लेकिन उन्होंने क्या क्या गलतियाँ की और क्या क्या उन्होंने सुधार किया, ये भी जानना आपको बहुत ज़रूरी है। नहीं तो उन गलतियों के बाद आप वो सुधार नहीं करेंगे और आप नेटवर्क मार्केटिंग से आउट हो जाएँगे और एक ऐसा क्षेत्र जो आपको बहुत अच्छी लग्जरी लाइफ दे सकता है, उससे आप बहुत दूर हो जाएँगे। सपनों को हकीकत में बदलने के लिए आपको जेएमबीडी करना चाहिए। आपके जितने सपने हैं उनको अगर कोई हकीकत में बदल सकता है, सबसे जल्दी बदल सकता है, सिस्टम से काम करने से बदल सकता है, तो वो जेएमबीडी बिज़नेस है। एक्टिव इनकम से पैसिव इनकम पर आने के लिए आपको जेएमबीडी करना चाहिए दोस्तों, क्योंकि एक्टिव इनकम मतलब जैसे आप किसी नदी से पानी भर के ला रहे हैं और कभी भी आपके घर में इतना पानी नहीं होगा कि पानी की आज़ादी आ जाए और जिस दिन आप नदी नहीं जा पाएँगे पानी अपने आप नहीं आएगा। लेकिन पैसिव इनकम का मतलब नदी से एक पाइपलाइन बिछा दी गई और आप अपने घर में टोटी लगवा लीजिए और जब मन कहे तब पानी आप लीजिए, जितना मन कहे उतना पानी आप लीजिए और आपको रोज रोज नदी जाने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पानी की जगह पैसा रख दीजिए। जैसे आज आप कोई भी काम करते हैं वो एक घंटे में बंधा हुआ है, आप कोई भी काम करें, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, <coughs> नौकरी कर रहे हो, दुकान चला रहे हो, सब घंटे में बंधा हुआ है। लेकिन अगर आप जेएमबीडी बिज़नेस करेंगे तो एक दिन ऐसा आपका एक नेटवर्क तैयार हो जाएगा कि आपको पैसे के लिए टाइम नहीं देखना पड़ेगा, आपके पास टाइम नहीं, आप प्राइम हो चुके होंगे। और दुनिया के जितने भी बड़े लोग हैं दोस्तों, जितने भी अमीर लोग हैं, सबने अपने नेटवर्क को बढ़ाया है, तभी वो एक लग्जरी लाइफ जी रहे हैं। और यही मौका, यही पैसिव इनकम कमाने का मौका जेएमबीडी बिज़नेस आप सब लोगों को दे रहा है। अब जेएमबीडी कैसे करें दोस्तों? अपने सपनों को क्लियर करें, क्योंकि अगर आप अपने सपनों को क्लियर नहीं करेंगे तो जेएमबीडी या नेटवर्क मार्केटिंग में जो परेशानियाँ आती हैं, जो सिचुएशन आती है कई बार, जो परिस्थिति आती है कई बार, या तो लोग वहाँ रूठ जाते हैं या तो लोग वहाँ पर टूट जाते हैं। लेकिन ऐसा करने वाले सारे के सारे लोग नेटवर्क मार्केटिंग में बहुत पीछे छूट जाते हैं, क्योंकि उनका सपना क्लियर नहीं होता। दोस्तों, आज एक व्यक्ति को उसका बाप गाली दे दे, वो घर छोड़ के चला जाता है, लेकिन जहाँ से किसी को दस बीस हजार की इनकम आ रही है, रोज गाली मिलती है, वो छोड़ के नहीं आता, क्योंकि उसको पता है रुपया आ रहा है। तो नेटवर्क मार्केटिंग में दोस्तों सपना क्लियर करना बहुत जरूरी है, क्योंकि सपना होगा तभी आप छह बजे उठेंगे, रोज सुबह किसी की प्रोस्पेक्टिंग करने जाएँगे, रोज शाम को किसी का फॉलो अप करने जाएँगे, तो आप किसी के घर में जाकर डेमो दिखाएँगे, आप किसी को जेएमबीडी का प्लान दिखाएँगे, वो आपको सौ बहाने बताएगा मैं जेएमबीडी नहीं करूँगा, लेकिन आप उसको हजार तरीके बताएँगे कि इसलिए आप जेएमबीडी कर लो।
अगर आपके पास सपना नहीं है तो आप माथा पच्ची नहीं करेंगे। लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग सब कुछ देता है, लेकिन उसके पहले सब कुछ सिखाता है, सब कुछ लेता है। और नेटवर्क मार्केटिंग को आज तक वही लोग कर पाए हैं जिन्होंने इसको सपनों के लिए किया है, जिन्होंने इसको अपनों के लिए किया है, जिन्होंने इसको अपने के लिए किया है, जिन्होंने इसको अपने हर सपने के लिए किया है, वही नेटवर्क मार्केटिंग कर पाए हैं। जिन्होंने इसको सपने और अपने के लिए नहीं किया, वो नेटवर्क मार्केटिंग से आउट हो गए और या तो उनके कभी डाउट खत्म नहीं हुए या तो वो आउट हो गए। दूसरा हंड्रेड परसेंट प्रोडक्ट उपयोग कीजिए, बिना किसी बहाने के। अगर जेएमबीडी से करोड़ों आपको कमाना है और एक दिन करोड़ों लोगों का नेटवर्क भी आपने बना दिया, लेकिन अगर वो हंड्रेड परसेंट यूज़र नहीं होंगे तो आपका अरबों रुपए का टर्नओवर कैसे होगा? आपको क्या लगता है मारुति कंपनी का मालिक ओडी कार चलाता होगा या ओडी कंपनी का मालिक जगुआर कार चलाता होगा? दोस्तों, ऐसा नहीं है। आपको जेएमबीडी से करोड़पति बनना है, आपको जिसका पति बनना है, अगर आप उसके साथ नहीं रहोगे तो आपको अपना पति नहीं मानता। तो आपको जेएमबीडी से करोड़पति बनना है और आप अगर जेएमबीडी के करोड़ों प्रोडक्ट आप नहीं उपयोग करो, करोगे तो जेएमबीडी हर महीने किसके लिए प्रोडक्ट बढ़ा रही है? तो दोस्तों 100 परसेंट प्रोडक्ट यूज़ कीजिए, मालिक बनिए, मालिक वाली सोच लाइए, तभी मालिक की तरह करोड़ों कमाएँगे, नेटवर्कर वाली सोच लाएँगे तो कभी करोड़ों नहीं कमा पाएँगे, क्योंकि नेटवर्कर भगोड़े होते हैं और करोड़ों कमाने वाले बहुत थोड़े होते हैं। लंबी लिस्ट बनाएँ, क्योंकि दोस्तों आपको नेटवर्क मार्केटिंग में निराश आपकी लिस्ट कर देती है। आप चार लोगों के पास गए, उन्होंने आपको मना कर दिया, आप निराश हो गए। लेकिन सोचो अगर आपके पास चालीस लोगों की लिस्ट होती, आप निराश होते? भले चार लोगों ने मना कर दिया। अगर आपके पास चार सौ लोगों की लिस्ट होती और आपको चालीस लोग मना कर देते, तब भी आप निराश नहीं होते। अगर आपके पास चार हज़ार लोगों की लिस्ट होती और चार सौ लोग आपको मना कर देते तो भी आप निराश नहीं होते। और अगर आपके पास चार लाख लोगों की लिस्ट होती और चालीस हज़ार लोग आपको मना कर देते तो भी आप निराश नहीं होते। और दुनिया की आबादी सात अरब से ज़्यादा है और भारत की आबादी डेढ़ सौ करोड़ है। लिस्ट बनाना आपके हाथ में है और यही गाना हमेशा गाते रहिए, तू साथ ना दे मेरा, चलना मुझे आता है, हर आग से वाकिफ हूँ, जलना मुझे आता है, जो गुजर गया है अब वो दौर ना आएगा, इस ज़िंदगी में सिवा कामयाबी कोई और ना आएगा। ये गाना कभी मत गाइए, हम है तुम पर अटके यारा, नहीं तो बिज़नेस मारेगा हमेशा झटके यारा। तो लंबी लिस्ट बनाइए। क्योंकि जिसके लंबा चेक लेना है तो लंबी लिस्ट बनाना है, छोटा चेक लेना है तो छोटी लिस्ट बनाना है। लिस्ट बनाइए और बढ़ाते रहिए बढ़ाते रहिए। कार में बस में, रेल में लोगों को ढूंढते रहिए। आप देखिए, मुकेश सर के यहाँ मैं कभी दंत क्रांति खरीदने गया था, लेकिन आज मुकेश सर हमारे टीम का एक हिस्सा है। कभी फेसबुक पर सुरेश सर मिल जाते हैं, कभी फेसबुक पर बंगाल में फाल्गुनी सर मिल जाते हैं। लगातार लोगों को ढूंढते रहिए। ऐसे पता नहीं कितने उदाहरण हैं आपके सामने जिनको मैं नहीं जानता था, जो मुझे नहीं जानते थे, लेकिन मैंने अपने सपने को क्लियर किया कि मुझे जो भी पाना है वो नेटवर्किंग से ही पाना है। और फिर मैं लगातार अपनी लिस्ट बढ़ाता गया, बढ़ाता गया, और आज भी मैं पता नहीं कितनी लिस्ट बढ़ाता रहता हूं। अभी डॉक्टर विवेक बिंद्रा की टीम से एक व्यक्ति को मैंने ज्वाइन कराया है और जिनके साथ कल मेरी जूम मीटिंग हुई, आज मेरी मुलाकात हुई, और आगे एक लंबी टीम पर तो मैं काम करने वाला हूं दिल्ली में। तो लगातार आपको लिस्ट बढ़ाना है, स्वयं की जिम्मेदारी लीजिए दोस्तों। ये जेएमवीडी कैसे करेगा फोर्थ, जब तक आप स्वयं की जिम्मेदारी नहीं लेंगे आपका बिजनेस चौथे गियर में नहीं आएगा, आपका बिजनेस भागेगा नहीं। प्लान आपको दिखाना है, फॉलो अप आपको करना है, डेमो आपको दिखाना है, डेमो किट आपके पास होनी चाहिए, टूल्स आपके पास होना चाहिए। जैसे आपके पास अपना अंडरवियर, अपना बनियान होता है, जैसे आपके पास अपना ब्रश, अपना मंजन होता है, कुछ चीजें अपनी ही होनी चाहिए, इसको हम दूसरे का यूज नहीं कर सकते। अगर हम दूसरे का यूज करेंगे तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे या तो फ्यूज हो जाएंगे। स्वयं की जिम्मेदारी, अगर हमें बाप बनना है तो स्वयं की जिम्मेदारी लेनी होगी, अगर हमें कामयाब भी बनना है, करोड़ों रुपया कमाना भी है तो स्वयं की जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। क्योंकि नेटवर्क मार्केटिंग में एक बहुत इंटरनेशनल प्रॉब्लम ये आज तक मैंने देखी है, जितने भी सफल लोग नेटवर्क मार्केटिंग में दिखते हैं उनको ज्वाइन कराने वाले उनके साथ नहीं दिखते हैं। ये सबसे बड़ी बात है। जितने भी सफल लोग, जिनको भी आप नेटवर्क मार्केटिंग का सबसे बड़ा अचीवर मानते हो, उनको उठाकर देख लेना, उनको डायरेक्ट ज्वाइन कराने वाले बहुत कम ही आपको उनके साथ स्टेज पर दिखेंगे, या जिनको उन्होंने खुद तुरंत ज्वाइन कराया वो भी उनके साथ स्टेज पर नहीं दिखते। जिन लोगों का उन्होंने पांच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस सौ, पचास, दो सौ, पांच सौ, हजार ज्वाइनिंग कराई थी, उन सब ने कहीं ना कहीं किसी ना किसी मोड़ पे कभी ना कभी साथ छोड़ा है, अपने को मोड़ा है और उस दिल को तोड़ा है, लेकिन फिर भी वो इंसान नहीं बना, भगोड़ा है। इसीलिए आज वो थोड़ा है और इसीलिए वो करोड़ों कमा रहा है, क्योंकि उसने स्वयं की जिम्मेदारी ले ली। अब अपलाइन को जाना है जाए, डाउनलाइन को जाना है जाए, वो नहीं जाएगा। वो अंगद की पैर की तरह टिक गया है, वो प्लान दिखाएगा, प्रोस्पेक्टिंग करेगा, वो अपने बिजनेस का फैलाव करेगा, विस्तार करेगा, और वो वहां पर साधारण बन के नहीं निकलेगा उस कंपनी से, बल्कि उस कंपनी में वो उदाहरण बन के निकलेगा।
व्यापार का विस्तार करें। दोस्तों, अगर आप व्यापार का विस्तार नहीं कर रहे तो हो सकता है आप छह महीने में निराश हो जाएँ, हो सकता है आप छह साल में निराश हो जाएँ। बहुत दिन तक आप इस बिज़नेस में नहीं टिके रहेंगे क्योंकि इंटरनेशनल प्रॉब्लम है, जहाँ भी बिज़नेस उठता है तीसरे महीने बिज़नेस वहाँ कम होता है। जब बिज़नेस उठता है तो आप कहते हो मैं आग लगा दूँगा, और जब बिज़नेस आपका कम होता है तो आप अपने अंदर आग लगाने लग जाते हो। जबकि ये गलती है और कहते हैं कि असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो, क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब तक ना हो सफल नीच चैन का त्यागो तुम और संघर्षों का मैदान छोड़ मत भागो तुम। बिन किए जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, लेकिन ऐसा बहुत कम लोग कर पाते हैं। जब उनका बिज़नेस सब जाता है तो इतना जोश में आ जाते हैं कि कहते हैं सर पूरी दुनिया जीत लूँगा, पूरी दुनिया को जोड़ दूँगा, आग लगा दूँगा, झंडे गाड़ दूँगा, हिमालय छोटा पड़ जाएगा। और जहाँ उनका बिज़नेस तीसरे महीने, छठे महीने, नौवें महीने कम हुआ, बिज़नेस जो इंटरनेशनल प्रॉब्लम है आज तक कोई ये नहीं जान पाया, ये इंटरनेशनल प्रॉब्लम है कि क्यों तीसरे महीने बिज़नेस कम होता है। जैसे अक्टूबर, सितंबर, अगस्त में डेंगू क्यों आता है, ये एक प्रॉब्लम है, आता है, बारिश होती है, इसी महीने में होती है, वो आएगा, उससे आप नहीं बच सकते। आप बस अपना, अपनी इम्यूनिटी मज़बूत रखो। तो ऐसे ही आप अपने बिज़नेस का विस्तार कीजिए कि अगर आपका बिज़नेस कहीं कम हो रहा है तो कहीं बढ़ रहा है, कहीं कम हो रहा है तो कहीं बढ़ रहा है, कहीं कम हो रहा है तो कहीं बढ़ रहा है। आपका बिज़नेस कहीं बढ़ रहा होगा तो आपको एक आशा रहेगी, कहीं कम हो रहा होगा तो निराशा नहीं रहेगी। बढ़ने वाली जनसंख्या अपनी ज्यादा कर दीजिए, तभी होगा जब आप बिज़नेस का विस्तार करेंगे, लेकिन बिस्तर पर रहकर बिज़नेस का विस्तार नहीं होगा। आपको छह महीने या साठ महीने अपने बिस्तर को छोड़ना पड़ेगा, ताकि फिर अगले साठ साल उसी बिस्तर पर बैठकर आप लैपटॉप से अपना बिज़नेस देखते रहिए और आपका बिज़नेस हर दिन बढ़ता रहे। लक्ष्य के साथ काम करने की आदत डालें दोस्तों, बिना लक्ष्य के साथ ना निकले, क्योंकि अगर आप लक्ष्य नहीं पूरा करेंगे, जो भी कंपनी का स्लैब है वो सब एक लक्ष्य है और कंपनी ने जितनी भी आपको लक्ष्मी देनी है वो लक्ष्य को पूरा करने पे देनी है। और इसलिए लक्ष्य के साथ काम करें। रोज का लक्ष्य आदत बनाए कि आज मैं किस लक्ष्य के लिए, लिए निकला हूँ और मैं किस लक्ष्य पर पहुंचकर ही रुकूँगा। और रोज उस लक्ष्य की विवेचना कीजिए कि जो मैंने लक्ष्य लिया था वो पूरा हुआ या नहीं हुआ। तो लक्ष्य के साथ काम करें, काम करने की आदत डालें और दैनिक क्लोजिंग करें। तीस दिन में क्लोजिंग होती है, लेकिन वो जो तीस दिन की क्लोजिंग होती है वो दैनिक क्लोजिंग का परिणाम होता है। एक तारीख की क्लोजिंग कैसे हुई, दो तारीख की कैसे हुई, तीन की कैसे हुई, चार की, पाँच की, छह की, सात की, आठ की, नौ की, दस की, पंद्रह की, बीस की, पच्चीस की, यही सब मिलकर तीस और इकतीस की क्लोजिंग बनती है। अगर एक तारीख की क्लोजिंग गड़बड़, फिर दो तारीख की क्लोजिंग गड़बड़, फिर तीन तारीख की क्लोजिंग गड़बड़, फिर दस तारीख की क्लोजिंग गड़बड़, तो तीस तारीख की क्लोजिंग एकदम सही नहीं हो सकती, आप कुछ भी कर लो, क्योंकि तीस दिन का बिज़नेस एक दिन में नहीं आ सकता।
लेकिन अगर हम रोज बिज़नेस निकालना सीख लें और रोज शाम को जो बिज़नेस कम हुआ है उसको दूसरे दिन हम निकालना सीख लें, अगर हम रोज उतने जागरूक हो जाए जितना हम तीस दिन में होते हैं, तो एक जागरूक टीम का हम डुप्लीकेशन करेंगे। और जो भी काम यहाँ आपको करना है दोस्तों, ज़िंदगी भर नहीं करना। सबसे खुशी की बात यह है, जैसे एक हीरो किसी फ़िल्म में कुली बनता है, शराबी बनता है, लावारिस बनता है, चिता जलवाता है, लेकिन उसको पता ही मैं जो भी कर रहा हूँ ये ज़िंदगी भर नहीं करना। मुझे अटैची भी उठानी है कुली बनकर तो ज़िंदगी भर नहीं उठानी, बस जब तक मेरी फ़िल्म नहीं बन जा रही तब तक ये रोल करना है। मुझे शराबी भी बनना है तो ज़िंदगी भर नहीं बनना, मुझे लावारिस भी बनना है तो ज़िंदगी भर नहीं बनना। ऐसे राजनेता लोग भी करते हैं, उनको पता है मैं आज किसी के घर जाके खाना खा रहा हूं तो ज़िंदगी भर मुझे किसी के घर जाके खाना नहीं खाना। आज मैं किसी का पैर छू रहा हूं तो मुझे ज़िंदगी भर किसी का पैर नहीं छूना। आज मैं किसी से हाथ जोड़ रहा हूं तो ज़िंदगी भर मुझे किसी से हाथ नहीं जोड़ना। जब तक मैं चुनाव नहीं जीत जा रहा हूं तब तक मुझे करना है। इसके बाद लोग मेरे घर खाना खाने आएँगे, लोग मेरा पैर छुएंगे, लोग मेरा हाथ जोड़ेंगे। तो यही आपको सोचना है कि आपको दैनिक क्लोजिंग ज़िंदगी भर नहीं करना, आपको दैनिक क्लोजिंग तब तक करना है जब तक आपकी टीम में सौ, दो सौ, पांच सौ, हजार, दस हजार, एक लाख दैनिक क्लोजिंग करने वाले ना पैदा हो जाएं। आपको दैनिक लक्ष्य तब तक लेना है जब तक आपकी टीम ना लेने लग जाए, और आपकी टीम तभी लेगी जब आप लेना शुरू करेंगे। अगर आप नहीं लेंगे तो टीम भी नहीं लेगी। फिर पूरी ज़िंदगी आप नेटवर्क मार्केटिंग में लगा दीजिए, फिर एक दिन खूब ताने दीजिए कंपनी को, प्रोडक्ट खराब, कंपनी खराब, अपलाइन खराब। दोस्तों सत्तर करोड़ लोगों में सात सौ लोग सफल हुए हैं और आप सत्तर लोगों का नाम नहीं जानते होंगे नेटवर्क मार्केटिंग में जो बहुत सफल है, सात लोगों का नाम भले जानते हो, तो सत्तर करोड़ में उनहत्तर करोड़ से ज्यादा लोग तो नेटवर्किंग को गाली दे रहे हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ा। अगर हम आप भी उन गाली देने वालों में शामिल हो जाएँगे उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। दोस्तों बस याद रखना, नेटवर्क मार्केटिंग की इतनी सी कहानी है, जो सही से टिक गया वो मोती है, जो टपक गया वो पानी है। वही मोती, वही पानी की बूंद कीचड़ में पड़ती है तो कीचड़ हो जाती है, वही पानी की बूंद किसी सांप के मुंह में पड़ती है तो जहर हो जाती है, वही पानी की बूंद अमृत में पड़ती है तो अमृत हो जाती है, वही पानी की बूंद गंगा नदी में पड़ती है तो गंगा जल हो जाती है, और वही पानी की बूंद किसी मोती में, सीप में पड़ती है तो मोती हो जाती है। आप क्या बनेंगे? आप सफल लोगों की तरह काम करके ताली बजवाने वाले लोग पैदा करेंगे या गाली देने वालों की भीड़ में शामिल हो जाएँगे, ये आपको सोचना है। और दोस्तों प्रोसेस के लिए तैयार रहें। नेटवर्क मार्केटिंग में सबसे बड़ी दिक्कत यही है कि लोग आते हैं, उनको लगता है कि हम आएँगे और ऐसे करेंगे और करोड़पति हो जाएँगे। नहीं दोस्तों, आप पैदा हुए तो आपको दांत आया, फिर आपका वो दूध का दांत टूटा, वो दांत टूटा, फिर दूसरा दांत आया जो साठ साल तक आपके साथ चलता है। पहला दांत आपका छह साल में टूट जाता है। ऐसे नेटवर्क मार्केटिंग में भी जो शुरुआती दौर में आपके लोग आएँगे, वो टूटेंगे, छूटेंगे, रूठेंगे, लेकिन उसके बाद भी क्या आपके अंदर से कोई बीज फूटेंगे? ये ईश्वर देखता है। वो सब कुछ आपके साथ होगा जो किसी भी डायमंड के साथ हुआ है। अगर वो सब कुछ झेल कर भी आप खेलने को तैयार रहे, तब वो सब कुछ आपको मिलेगा जो किसी सफल को मिल रहा है। लेकिन अगर आपको ये लगे कि मैं बाराती की तरह जाऊँ और दूल्हे की तरह दुल्हन लेकर आऊँ, ऐसा नहीं हो सकता। अगर आपको दुल्हन लेकर आना है तो आपको बाराती की तरह नहीं जाना, आपको बारात लेकर जाना है। बाराती की तरह जाना और बारात लेकर जाना दोनों में अंतर है। एनिवर्सरी आ रही है, पता चलेगा कि आप बाराती की तरह आए हैं या आप बारात लेकर आए हैं। और जिसकी जितनी बड़ी बारात होगी उसकी दुल्हन कामयाबी की उतनी सुंदर होगी, उतनी अच्छी होगी। तो प्रोसेस को तैयार रहें, इन्वेस्ट करना पड़ेगा, भागना पड़ेगा, जागना पड़ेगा, त्यागना पड़ेगा, टूटना पड़ेगा, रोना पड़ेगा, हंसना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, समझाना पड़ेगा। कई बार लोगों को समझाना पड़ेगा, कई बार अपने को समझाना पड़ेगा, कई बार परिवार से लड़ना पड़ेगा, कई बार संसार से लड़ना पड़ेगा, कई बार धोखा मिलेगा। जिसको आप खड़ा करोगे, बड़ा करोगे, वही आपको अंगूठा दिखा के चला जाएगा। जिसको आप बहुत कुछ सिखाओगे वही इंसान आपसे तर्क करेगा, वर्क नहीं करेगा। फिर भी आपको एक नया घोंसला बनाने के लिए नया तिनका ढूंढना पड़ेगा, ये मान के कि ये प्रोसेस है, ये प्रक्रिया है, ये मेरी परीक्षा है, ईश्वर की इसी में इच्छा है और यही मेरी शिक्षा है कि ये मेरे इम्तिहान की घड़ी है। इसके बाद ही मैं धुरंधर बनूँगा, इसके बाद ही मैं सिकंदर बनूँगा। और दुनिया में बहुत सारे लोग दोस्तों नेटवर्क मार्केटिंग में आ जाते हैं और प्रोसेस में टूट जाते हैं। याद रखना, माँ बनने की ख्वाहिश खुशी करने वाली है, लेकिन माँ बनने का प्रोसेस बहुत पीड़ादायक है। प्रधानमंत्री बनने का ये सोच खुशी करने वाला है, लेकिन आज अगर आपको प्रधानमंत्री बनने का मौका दे दिया जाए तो उसका प्रोसेस कितना कठिन है, कितनी गालियाँ सुननी पड़ेंगी, कितना भागना पड़ेगा, कितना जागना पड़ेगा, कितना त्यागना पड़ेगा, तब आपके पीछे एक दिन कमांडो चलेंगे। तो दोस्तों प्रोसेस के लिए तैयार रहें, अपने को सिद्धांत के हवाले कर दें, अपने आप से ना चलें कि मैं प्रोडक्ट बेचकर नहीं, अपना दिमाग ना लगाएँ। और नेटवर्क मार्केटिंग का सिद्धांत नेटवर्क है, सबसे ज्यादा फोकस। मैं सौ लोगों की टीम बनाऊँगा, मैं हजार लोगों की टीम बनाऊँगा, मैं एक लाख लोगों की टीम बनाऊँगा, मैं दस लाख लोगों की टीम बनाऊँगा, और मैं टीम बनाते रहूँगा, टीम बनाते रहूँगा। रोज मैं टीम बनाऊँगा, हर महीने मेरी टीम में बढ़ोतरी होगी, हर साल मेरी टीम में कितनी बढ़ोतरी हुई मैं इस पे ध्यान रखूँगा। कब आपका रिपर्चेज बढ़ जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। और समर्पण करें पूरा।
क्योंकि दोस्तों अगर आप समर्पण नहीं करेंगे, जितने भी सफल लीडर हैं किसी एक कंपनी में समर्पित हैं, जो भी समर्पित नहीं है उनके जीवन में कहीं ना कहीं दाग लग चुका है, भले वो सफल हो भले वो असफल हो। तो दागदार होकर सफल होना है या बेदाग सफल होना है, ये आप सोच लीजिए। अगर दागदार सफल होना है तो आप अपनी मर्जी से काम कीजिएगा, लेकिन अगर बेदाग सफल होना है, अगर दुश्मन भी और कंपनियों के लीडर भी आपका नाम इज्जत से ले, तो फिर समर्पण कीजिएगा जेएमवीडी में पूरा, क्योंकि हनुमान जी ने समर्पण किया हर बात पर जय श्री राम। अर्जुन ने पूरा गीता का ज्ञान लेने के बाद समर्पण किया। दोस्तों आपके हाथ में है, आप हनुमान जी बनकर बहुत मंदिर बनवाना चाहते हैं या कम मंदिर बनवाना चाहते हैं, ये आपके ऊपर है, लेकिन जैसा आप करेंगे वैसा ही जेएमवीडी में आप पाएंगे। ये चीज याद रखिएगा। ये दोस्तों हर महीने होगा, हर बार होगा एनडीटीडब्ल्यू, और अच्छे से इसको मैं पेश करूंगा आने वाले समय में। बस आपको एनडीटीडब्ल्यू के लिए लोगों को तैयार करना है और इस मीटिंग में अपने लोगों को लेकर आना है। तो आज मैं अपनी मीटिंग यहीं पे पूरी कर रहा हूं। आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद जो आप सारे लोग इतने समय से यहाँ बने रहे। और आइए एक आनंद यात्रा पे आगे बढ़ते हैं। आइए एक ऐसे ऐसे उदाहरण पैदा करते हैं कि एक दिन जो लोग नेटवर्क मार्केटिंग से टूट चुके हैं उनको भी वापस लाकर करोड़पति बनाया जाए, और जो लोग नेटवर्क मार्केटिंग में आने वाले समय में बहुत कुछ बड़ा करना चाहते हैं लेकिन अभी उनके पास कुछ है नहीं, उनके लिए भी एक सहायक बना जाए। बस याद रखना, नेटवर्क मार्केटिंग बातूनी लोगों का बिजनेस नहीं है, नेटवर्क मार्केटिंग जुनूनी लोगों का बिजनेस है। जिनके पास जुनून था उन्हीं के पास आज नेटवर्क मार्केटिंग से सुकून है। तो एक जुनून पैदा कीजिए इकतीस दिसंबर का, एक जुनून पैदा कीजिए रोज लक्ष्य पूरा करके सोने का, क्योंकि जो भी आज आप कर रहे हैं यही तो कल स्टेज से सुनाएंगे और वही सुनाकर तो लोगों से तालियां बजवाएंगे। तो भैया रोज वो जरूर कर डालो जिसे आज करते हुए भले बुरा लगे, लेकिन जिसे कल स्टेज से सुनाने में बहुत अच्छा लगे और लोग अपने आप ताली बजाने पे मजबूर हो जाएं। अपनी कहानी खुद ही गड़बड़ मत करो। उदाहरण बनने का मौका मिला है, उदाहरण बनो, ना कि फिर से उसी छोटी सोच से साधारण बनो। गलतियों को सुधारो और अपनी सफलता की वजह बनो, ना कि फिर से अपने असफलता का एक कारण बनो। इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी लोगों को जय जेएमवीडी।